असलाम वालेकम दोस्तों गोगी टेक में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपके किसी भी शोमी डिवाइस को कम्प्लीट एक आइफोन 10 की लुक दे सकते हैं एक थीम के जरे चाहे वो नोटिफिक्शन बार हो चाहे डाइलर हो चाहे साइटिंग्स तो इसके लिए आपको सबसे पहले आइफोन 10 की फाइल को डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका लिंक मैंने आपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ जो कि आती है एमटी जड़ फार्मेट के साथ जिसका साइज है लगबग साड़े साथ एंबी इस फाइल को आप डाउनलोड कर लीजिए डाउनलोड करने के बाद अपने प्ले स्ट और ओपन कर लो फ्ले स्ट और ओपन करने के बाद यहां पर सर्च करना है यह माई यूआ थीम एडिटर जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिशन में दे दिया हूँ उस एप को इंस्टाल कर इंस्टाइब करने के बाद open कर लीजिए open के बाद browse पर क्लिक करो ब्रोज पर क्लिक करते ही आपके find manager में वह ये आप प फाइल सार्च करो जो आइफॉन एक्स तुम डाउनलोड किया था वस फाइल को सार्च करने के बाद क्लिक करके ok कर दीजिए उसके बाद स्टार्ट पर क्लिक करो स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद फिनिश कर दीजिए उसके बाद ये थीम डाउनलोड होगी यह Theme दाउनलोड होने के बाद पूछेगे आपको क्या यह Theme इंस्टॉल करना है यह आप दिखा रहा है कि यूर थीम इस रेडी दू यू वान टू इंस्टॉल इट तो ओके कर दीजिए उसके बाद फिर से ओके कर दीजिए अब यह Theme आपकी Create हो चुकिए आप चाहे तो यह यवाई UI Theme इडिटर को अनिस्टॉल भी कर सकते हैं उसके बाद आपने Xiaomi डिवाइस के जो Theme आप है उसको ओपन कर लीजिए उस Theme आप को ओपन करने के बाद offline में चले जए वहाँ पर नज़र आएगी iPhone 10 की Theme जिसको क्लिक कर दीजिए क्लिक करने बाद महाँ पर apply कर दीजिए यह फोन यह Theme जैसे यह apply हो जाएगी तो आपका सारा का सारा iPhone iPhone X का Theme अपले हो जाएगा उसके बाद आपके सारे फोन के जो एप्स है जो notification बाहर हो चाहे वह एप्स हो चाहे हो डाइलर हो सारा का सारा iPhone X का लुक दिख जाएगा तो इस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो अगर इस वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करो शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूर्ण हुले